Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम जो हैं आपके लिए लेके आए UNIT 12 CIRCLE, NCERT CLASS 5TH के MATH है ये। तो CIRCLE क्या होता है, सबसे पहले हम आपको जो इंट्रोडक्शन देंगे कि CIRCLE होता क्या है, जिसको कि हिंदी में कहते हैं आप गोला, ठीक है। तो CIRCLE आप परिचित होंगे कि CIRCLE क्या होता है। देखिए अगर ये है तो ये हमारा क्या है, CIRCLE है, ठीक है। तो CIRCLE जो है, तो अगर जैसे आपको यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन दिया, इसके माध्यम से आपको हम समझाएंगे draw CIRCLE of the following diameters, जैसे 11 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर एंड 8 सेंटीमीटर। किस इन डायमीटर्स का जो आपको ये डायमीटर्स दिए हैं, इनका जो है आपने CIRCLE जो है ड्रॉ करना है। देखिए यहाँ पर जो आपको गिवन डायमीटर कितना है, 11 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो आपने जो है 11 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये जो है आपका ये CIRCLE है, इसको क्या कहते हैं, CIRCLE कहते हैं। एंड ये क्या है आपका पॉइंट, ठीक है। ये क्या है आपका सेंटर में पॉइंट है, ठीक है, पॉइंट है ये आपका। एंड ये जो पॉइंट है और पॉइंट से ये जो इतना एरिया है इसको हम रेडियस कहते हैं। क्या है ये हमारा रेडियस। एंड कहेंगे कि जो लेंथ होती है, ठीक है, जो हमारे CIRCLE की जो बाउंड्री की लेंथ होती है उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सर्कमफ्रेंसेस कहते हैं, ओके। और ये जो इतना हमारा पार्ट होता है इसको हम सेमी CIRCLE कहते हैं। एंड यहाँ पे जो भी कोई इसका अगर पॉइंट कहते हैं, ठीक है, CIRCLE का, तो इसको हम कहते हैं आर्क, ओके। इसको हम क्या कहते हैं, आर्क कहते हैं। ये जो CIRCLE है तो इसको हम कहते हैं कॉर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं, कॉर्ड कहते हैं। अब और यहाँ पे हमने आपको यहाँ बताया है कि डायमीटर, ठीक है, तो डायमीटर जो है ये आपकी डायमीटर है, जैसे ये 11 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो डायम-, डाय-, डायमीटर को हम डी से मेंशन कर रहे हैं, तो diameter is equal to 2 by radius, okay, 2 by radius. तो ये है आपका draw circles of the following diameters का 11, इस तरह से आपका 6 सेंटीमीटर एंड 8 सेंटीमीटर का सम होगा। देखिए अब आपका है question to draw circles of the following radii. ये आपको बोलते हैं कि आपको जो है रेडी दी हुई है, पीछे आपको डायमीटर दिया था, ठीक है, फुल डायमीटर, बट यहाँ पे जो है डायमीटर जो है वो क्या आपको पता है, diameter is equal to 2 by radii होता है। सो 4.5 सेंटीमीटर्स, तो इसका CIRCLE ड्रॉ करना है रेडी लेके, ठीक है, ये आपकी रेडी दी हुई है, ओके। तो देखिए यहाँ पे हमने लिया, ठीक है, ये पॉइंट है आपका, सेंटर पॉइंट है, एंड 4.5 जो है आपने मेंशन करना है, 4.5 सेंटीमीटर के बराबर जो है आपने CIRCLE बनाना है, ठीक है। ये है आपकी रेडी, और यहाँ पे फुल होती तो ये हमारा डायमीटर बन जाता, एज you know.
And so the next question is 6, find the radius of circle whose diameter is 14 centimeter. आपने जो है CIRCLE के रेडियस फाइंड करना है जिसकी डायमीटर जो है वो 14 सेंटीमीटर दी हुई है। ओके, इसको कैसे करेंगे? Given diameter is equal to 14 centimetre and we know that radius is equal to diameter upon 2। Radius निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है, रेडियस को मैं आर से मेंशन कर रही हूँ, डायमीटर को डी से, डी अपॉन टू। तो डी अपॉन टू करेंगे क्योंकि हमारे पास डायमीटर दी है, तो डायमीटर कितनी है हमारी 14, 14 upon two, two one the two, two seven the fourteen, answer आएगा 7। तो रेडियस कितनी आएगी हमारी? 7 आएगी। इस तरह हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 7, सेम इसी तरीके से होगा। अब आपको क्या दिया हुआ है, if the question 8 है, if the radius of a circle is 8.5 centimetre find its diameter. अब आपको जो है डायमीटर फाइंड करनी है। उस आपको जो है 6 क्वेश्चन का अपोजिट पूछा गया है कि रेडियस निकाल, जिसमें कि आपको जो है यदि CIRCLE की रेडियस दी हुई हो 8.5 सेंटीमीटर तो उसका आपने डायमीटर निकालना है। तो given radius is equal to 8.5 centimetre and we know that diameter is equal to, आपको बताया है diameter is equal to 2 multiply by radius. Very easy है आपके लिए। तो आप लिखेंगे, तो डायमीटर निकालने के लिए क्या करेंगे, 2 एंड रेडियस कितना दिया हुआ 8.5 सेंटीमीटर। वेरी इजी क्वेश्चन है आपके लिए। आपने क्या करना है, आपने जो है पॉइंट को ऐसे कर देना है। आपको बताया कि इस फ्रैक्शन को कैसे करते हैं, आपको ये पिछले प्रीवियस चैप्टर्स में आपको बड़ी इजीली करवाया गया है। तो आप देखेंगे यहाँ पर two in the two, two five the ten. अब आपका यहाँ पर क्या आ गया 85। सो 85 अपॉन 5, 5 वन द 5, ओके, यहाँ पे आपका 3, 5 7 the 35, 17, 5 the 85। So answer is, uh, 17 centimetre. तो आपके डायमीटर है यहाँ पे 17 सेंटीमीटर। नाउ आपको ये क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स कि फिल करना। The radius of a circle is half of the, तो आप जानते हैं कि radius of a circle is half of the diameter. Answer आएगा diameter. All the radii of a circle are equal. जो आपके CIRCLE है उसकी, ये जैसे आपका CIRCLE है, अगर ये आपका पॉइंट है, अगर यहाँ से भी आप रेडी करेंगे तो ये आपकी जो इक्वल होगी, अगर यहाँ पे तो यहाँ पे भी इक्वल होगी, ठीक है, हर एक पॉइंट पे जो है वो इक्वल होगी। अगर ये 2.5 सेंटीमीटर तो 2.5 सेंटीमीटर और सभी कॉर्नर से होगी। Okay, so all the radii of a circle are equal. A circle is compose of two semi circles, ठीक है, ये आपको बताया कितना ये हमारा होता है semi circle. And the diameter is the longest Chord of the circle. Diameter is the longest chord of the circle, ठीक है। And the circle has infinite numbers of chords, और जो CIRCLE होता है इसमें इन्फिनिट नंबर ऑफ कॉर्ड्स होती हैं। And the circle has infinite number of chords and arc of circle is denoted by 3 points. जो आर्क होती है जैसे मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो जो अभी आपको हमने यहाँ पे बताया, तो जैसे ये पॉइंट है, ये है आपका, ये है, तो ये आपकी आर्क है, तो ये 3 पॉइंट से डिनोटेड होती है। And the line segment joining 2 points on the circle is called chord. A semi circle is half of the circle. ये हमने आपको जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन करवाया था वहाँ पे आपने हम को हमने जो है इजीली करवाया होता है। Diameter always passes through centre of the circle. आपने देखा है कि जो आपका डायमीटर होता है, जब आपका ये CIRCLE है तो ये जो आपका पॉइंट है और ये है, ठीक है, इसी को क्रॉस करता है ना, ठीक है, तो सेंटर से जो है वो पास करता है diameter. And identify the given elements in the figure, कि इसमें जो है आपको ये फिगर दी हुई है, इसमें आपने जो है एलिमेंट्स में जो एलिमेंट्स को फाइंड करना है फिगर में। तो रेडियस, रेडियस कहाँ पे है आपकी, सीपी लाइन पे है जो है, ये आपका जो सीपी लाइन है, ठीक है, इसमें है। एंड डायमीटर कहाँ पे है आपकी, तो डायमीटर आपकी है यहाँ पर एपी लाइन में, ठीक है, डायमीटर कहाँ है आपकी, एपी लाइन में, ठीक है। एंड आर्क कहाँ पे है आपकी, तो आर्क आपकी कहाँ पे है, एल ओ के पे, ठीक है। ये 3 पॉइंट से आपको बताया ना कि 1 2 3, 3 पॉइंट से जो वो, अ, डिनोटेड होती हैं। एंड नंबर ऑफ कॉर्ड्स तो 3 हैं आपके, नंबर ऑफ कॉर्ड्स कितने हैं, 3 हैं। कौन कौन से हैं, एम है आपका, एल है, एम एन एल के ए और बी, ये आपके हैं number of chords. And a semi circle, semi circle कौन सा है आपका, तो आपका है सेमी CIRCLE ओ ए बी, ठीक है। सेमी CIRCLE कौन सा है आपका, ये ओ ए बी। सो ये था आपकी एक्सरसाइज, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में आप जो है ज़रूर बताइएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट, uh, एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए thank you and also please subscribe this channel and, uh, hit the like button and also press the bell icon for latest videos notification and share this video and also give your valuable feedback in the comment section. So thank you, thanks for watching.